नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल agri station में बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, हम लोगों ने पिछले वीडियो के माध्यम से nemraj sunda में जो एक्सटेंशन पार्ट दिया गया है उसके बारे में डिस्कस किया था और हमने कहा था कि जो एक्सटेंशन पार्ट बच रहा है अभी पिछले वीडियो के माध्यम से, उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे और हम लोग आज एक्सटेंशन को फिनिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। जो भी पाँच छः मिनट लगेंगे इसके माध्यम से पूरा एक्सटेंशन हम लोग फिनिश करेंगे आज। चलिए देखते हैं जो important fact है ये बचे हुए थे। तो important fact कौन कौन से हैं। पहला क्वेश्चन आपका है, national rural employment guarantee scheme started in. तो जो नरेगा है, नरेगा कब स्टार्ट हुआ था? फरवरी 2006 में, है ना, फरवरी 2006 में नरेगा स्टार्ट हुआ था। अगला क्वेश्चन है, the role of extension education in India is perform by. तो जो एक्सटेंशन एजुकेशन है किसके द्वारा परफॉर्म किया जाता है? स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा। किसके द्वारा? स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा एक्सटेंशन एजुकेशन परफॉर्म किया जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है, the person acting as a connecting link between higher department official and farming community. तो आ, मतलब इसका कहने का ये है कि आ, जो हायर डिपार्टमेंट ऑफिशियल और फार्मिंग कम्युनिटी के बीच में पर्सन होता है जो कनेक्टिंग लिंक की तरह काम करता है, वो क्या कहलाता है, क्या कहते हैं उसे? उसे कहते हैं विलेज एक्सटेंशन वर्कर, है ना, उसे विलेज एक्सटेंशन वर्कर कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, a demonstration which shows the value or worth of the new practice is. तो उसे क्या कहते हैं? रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन कहते हैं। हमने रिजल्ट डिमॉन्स्ट्रेशन और मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन के बारे में आप लोगों को पहले बता दिया पहले वीडियो में ही। अगला क्वेश्चन क्या है, a process of initiating a conscious and purposeful acting is called as. मतलब ये हुआ कि जो भी हम लोग प्रोसेस करते हैं जागरूकता के लिए और पर्पसफुल के लिए, किसी पर्पस के लिए और जागरूकता के लिए, तो हमारा क्या कहलाता है? मोटिवेशन कहलाता है। मोटिवेशन आप सभी लोग जानते हैं ना। अगला क्वेश्चन है, agriculture extension worker is. Agriculture extension worker क्या होता है? एक मैसेंजर मैन होता है। अगला क्वेश्चन है, extension teaching is. Extension teaching कैसा होता है? हॉरिजॉन्टल होता है। अगला क्वेश्चन है, institutionalised chronologically graded and hierarchically structured education system is. क्या होता है वो? फार्मल एजुकेशन होता है। जो इंस्टीट्यूशन में हम लोग एजुकेशन लेते हैं या क्रोनोलॉजिकली ग्रेडेड लेते हैं, ये सब कैसे होते हैं? तो फार्मल एजुकेशन होते हैं। अगला क्वेश्चन है, sensory situation is more in interpersonal communication. अगला क्वेश्चन है, over adaptation made due to. Over adaptation किस कैसे होता है? इनसफिशियंट नॉलेज के थ्रू होता है। अगला क्वेश्चन क्या है? Farm management is an इंट्रोजाम साइंस। अगला क्वेश्चन है farmers obtain short term loan from, तो फार्मर्स जो शॉर्ट टर्म लोन लेते हैं कहाँ से? सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक से लेते हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन जो है ये iffco 2019 में आ चुका है, है ना, कि जो farmers obtain short term loan, farmer जो है शॉर्ट टर्म लोन कहाँ से लेते हैं? सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक से लेते हैं। अगला क्वेश्चन है the most effective approach for personal contact is telephone call होता है। अगला क्या है? The accepted ways of eating, meeting fox, wooing, training the young, supporting the age E T C are called, इसे क्या कहते हैं? कस्टम्स कहते हैं। Which is audio visual aids, क्या है वो? पपेट शो है ना, audio visual aid puppet show है। अगला क्वेश्चन है the most influence type of demonstration कौन सा है? मेथड डिमॉन्स्ट्रेशन सबसे इन्फ्लुएंस है, प्रभावित है ना। अगला क्वेश्चन है training and visit system was first introduced in the state of, तो ट्रेनिंग एंड विजिट जो सिस्टम हुआ था ये कहाँ पर सबसे पहले स्टार्ट किया गया था? तो राजस्थान में, है ना। अगला क्वेश्चन है constitutional seventy third amendment act nineteen ninety two come in force to provide constitutional status to the Panchayati Raj system in the year. कहने का मतलब है कि जो संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था वो आ, उस उसने उसमें संवैधानिक तरीके से पंचायती राज को फोर्स किया गया था, वो किस ईयर में किया गया था? तो 1993 में किया गया था ना। अगला क्वेश्चन है which one is a non formal education, non formal education कौन सा है? Agricultural extension education. अगला क्वेश्चन है the two important principle of extension education are participation and leadership. अगला क्वेश्चन है cooperative society is basic institution for socio economic growth of villages, है ना। इसका मतलब यह हुआ कि जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है ये किस लिए है? तो ये सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए। क्या है? ग्रामीणों के सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए है। अगला क्वेश्चन, अगला है आपका जो कैटेगरी में बांटा गया है डॉक्टर को, जो आ, कौन से डॉक्टर कितने परसेंट पाए जाते हैं अपने इंडिया में पॉपुलेशन से। तो यहाँ पर देखिए इनोवेटर जो होते हैं, जो इनोवेटिव आइडियाज़ देते हैं, इनोवेटिव वर्क करते हैं, वो आ, क्या करते हैं? एडॉप्ट इमीडिएटली, बहुत जल्दी ही, बहुत ज़्यादा जल्दी वो लोग एडॉप्ट कर लेते हैं कोई चीज़ को। और इस इनकी जो पॉपुलेशन है वो 2.5% है टोटल पॉपुलेशन की, इंडिया के टोटल पॉपुलेशन की 2.5% इनकी पॉपुलेशन है। अगला है अर्ली अडाप्टर होते हैं। अगले अगले कैसे होते हैं? अर्ली अडाप्टर होते हैं, तो वो जो 13.5% पॉपुलेशन इनकी है पूरे ऑल इंडिया के पॉपुलेशन की। और जो लेगार्ड होते हैं, जो सुस्त जिन्हें बोलते हैं आप लोग, वो 16% जो है वो एडाप्ट एडाप्ट करते हैं ना, 16% वो लोग एडाप्ट करते हैं। ठीक है, तो ये था आज का पूरा extension पार्ट, आज यहीं पर फिनिश होता है। और अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से कोई नेक्स्ट सब्जेक्ट स्टडी करेंगे, देखेंगे।
तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे इसी प्रकार के आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए आज के लिए इतना रखते हैं, तो के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।